हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग Risky Business movie को explain करने वाले हैं, जो रिलीज हुआ था 1983 में। तो इस मूवी में एक जॉल नाम का लड़का होता है, जो पैसों के खातिर अपने घर में बहुत सारा लड़की को बुला लेता है और वो अपने घर को बार जैसा बना देता है। वो ऐसा क्यों करता है वही हम देखने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मूवी के स्टार्टिंग में हम जॉल को देखते हैं, जो हाई स्कूल में पढ़ रहा होता है और पढ़ाई खत्म करके वो अपने घर वापस आ रहा होता है। लेकिन वो घर जाने की बजाय अपने पड़ोसी के घर चला जाता है। जैसे ही वो पड़ोसी के घर जाता है, तभी उसे नहाने का आवाज़ सुनाई देता है। इसलिए वो ऊपर जाता है चेक करने के लिए। जोल वहाँ देखती है कि एक लड़की नहा रही है। ये देखकर जोल से रहा नहीं जा रहा था। तभी वो लड़की उसे आवाज़ देती है और कहती है कि क्या तुम मेरा पीठ थोड़ा घिस दोगे प्लीज़। जोल तो इस टाइम का वेट कर रहा था, इसीलिए वो जैसे ही लड़की के पास जाता है तभी उसकी नींद खुल जाती है। इससे हमें पता चलता है कि वो एक सपना देख रहा था। अगले सीन में हम देखते हैं जोल अपने दोस्तों के साथ तीन पत्ती खेल रहा होता है, लेकिन जोल वहाँ पर लंबी लंबी फेंकना शुरू कर देता है और कहता है कि मैंने कल मेरे पड़ोस की घर की बेबी सिटर के साथ बहुत मज़े किया हूँ। ये सुनकर जोल का कोई भी दोस्त उस पर विश्वास नहीं करता और उसके ऊपर हंसने लगते हैं। इसके बाद जोल अपने एक दोस्त को, जिसका नाम बैरी होता है, उसे बताता है कि उसके पेरेंट्स कुछ दिनों के लिए घर से बाहर जा रहे हैं, जिस पर बैरी कहता है कि ये अच्छा मौका है, तुम्हें इस मौके को हाथ से जाने नहीं देना चाहिए और घर पर रोज एक लड़की को बुलाओ और उसके साथ मस्त मज़े करो। अगले सीन में हम जॉल के पेरेंट्स को देखते हैं, जो बहुत ही ज़्यादा खड़ूस और बहुत ही ज़्यादा स्ट्रिक्ट होते हैं। वो घर से जाने से पहले जॉल को साफ साफ वार्निंग देते हैं कि तुम हमारे घर के जाने के बाद किसी भी चीज़ को छूना मत। फिर जॉल के फादर जॉल को एक म्यूज़िक प्लेयर दिखाते हैं और कहते हैं कि तुम इसे भूल कर भी इस म्यूज़िक प्लेयर को हाथ मत लगा देना, वरना वही हाथ तोड़कर तुम्हारे पिछवाड़े में घुसा दूँगा। ये कहते हुए जॉल के पेरेंट्स वो लोग वहाँ से चले जाते हैं। इसके बाद तो जॉल निकल पड़ता है अपनी ज़िंदगी जीने के लिए। वो सबसे पहले जाता है अपने घर और घर में जाकर सबसे पहले वो अपने डैड के म्यूज़िक प्लेयर में फुल साउंड से म्यूज़िक प्ले करता है और वहीं पर डांस करने लगता है। फिर शाम को जॉल का एक फ्रेंड उसके घर आ जाता है उसकी गर्लफ्रेंड को लेकर, क्योंकि उन्हें भी पता था कि जॉल के पेरेंट्स अभी घर में नहीं है। फिर वो दोनों जॉल के रूम में चले जाते हैं और वहाँ पर जाकर वो लोग मस्त एक दूसरे का लेना शुरू कर देते हैं। भाई साहब मज़े, आप क्या सोच रहे थे? क्योंकि वो दोनों बहुत ही ज़्यादा आवाज़ कर रहे थे, इसीलिए जॉल काफ़ी ज़्यादा इरिटेट हो जाता है और अपनी डैड की कार, जो कि बहुत ज़्यादा लग्जरी होता है, उसे लेकर वो शहर में घूमने के लिए चला जाता है। रास्ते में वो बहुत सी लड़की को लाइन मारने की कोशिश करता है, लेकिन महँगी कार होते हुए भी उसे कोई भाव नहीं देता है। अगले दिन जॉल के पास उसका फ्रेंड बेरी आता है। बेरी जॉल को बताता है कि तुम्हारे पेरेंट्स अभी घर पर नहीं है, क्यों ना इस मौके का फ़ायदा उठाया जाए। इसीलिए बेरी ऑनलाइन एक लड़की को बुक कर लेता है और उसे जॉल के घर बुला लेता है। बट जैसे ही इसके बारे में जॉल को पता चल जाता है, वो अपने दोस्त के ऊपर भड़क जाता है और उसी नंबर पे कॉल करके लड़की को आने के लिए कैंसिल करने वाला था, लेकिन उस नंबर पे फोन लगता ही नहीं है। फिर रात को आठ बजे जॉल के घर की घंटी बजती है। ये देखकर जॉल को लग रहा था कि अब लड़की आ गई है। अब ये देखकर जॉल भी अपना मन बदल देता है, लेकिन जैसे ही वो दरवाजा खोलता है तो वहाँ पर एक लड़का खड़ा था। ये देखते ही जॉल के अरमानों पर पानी फिर जाता है। दरअसल उसके दोस्त ने किसी गे को बुला लिया था। फिर जॉल अपने दोस्त को फोन लगाता है, लेकिन उसका दोस्त कहता है कि मैं इसमें तुम्हारी कोई मदद नहीं कर सकता फिलहाल। फिर जॉल उस लड़के को वहाँ से जाने के लिए कहता है, लेकिन वो लड़का जाने से पहले जॉल से अपना सर्विस चार्ज माँगता है। अब जॉल के पास कोई रास्ता नहीं होता है, इसीलिए उसका जितना भी पॉकेट खर्चा था वो सारे पैसे उस लड़के को दे देता है। लेकिन वो लड़का जाने से पहले जॉल को एक नंबर देता है और कहता है कि अगर मन बदल जाए तो इस लड़की को फोन कर देना, ये लड़की तुम्हें काफी अच्छी लगेगी। फिर जॉल घर जाकर टाइम पास करने की कोशिश करता है, लेकिन जॉल का मन कहीं और था, इसीलिए वो उस नंबर पर फोन करके एक लड़की को बुला लेता है। तभी थोड़ी देर बाद जॉल के घर में एक लाना नाम की लड़की आती है जो बहुत ही ज्यादा खूबसूरत थी। अब ये देखकर जॉल से रहा नहीं जा रहा था और वो लाना के ऊपर टूट पड़ता है और वो दोनों मस्त पूरी रात घपाघप करते हैं। अगली सुबह लाना जॉल के पास अपनी सर्विस चार्ज का पैसे माँगता है जो 300 डॉलर थे, लेकिन जॉल के पास तो एक फूटी कौड़ी भी नहीं था, इसीलिए जॉल बैंक में जाता है, पैसे निकाल के घर वापस आ जाता है। लेकिन लाना घर पर नहीं होता है। लेकिन लाना जाने से पहले जॉल के मॉम की एक गिफ्ट को लेकर वहाँ से चली जाती है। ये देखकर जॉल काफी ज्यादा घबरा जाता है, क्योंकि अगर उस गिफ्ट को कुछ हो गया तो उसकी मॉम उसका पिछवाड़ा लाल कर देगा। अब ये देखकर जॉल काफी ज्यादा घबरा जाता है और अपने दोस्त बैरी के साथ मिलकर लाना को ढूंढना शुरू कर देते हैं। और एक दिन जॉल को लाना एक होटल में दिखाई देती है। तभी लाना जॉल के पास आता है और कहता है कि मेरा मैनेजर मेरे पीछे पड़ गया है, पहले तुम मुझे यहाँ से लेकर चलो कहीं भी। लेकिन जॉल कहता है कि तुम मेरे मॉम का गिफ्ट वापस करो, जिस पर लाना कहती है कि मैं वापस कर दूंगी, पहले तुम मुझे यहाँ से लेकर चलो। वहीं पर उसका मैनेजर उसके कार का दरवाजा खोलने की कोशिश करता है। फिर जॉल जल्दी से गाड़ी स्टार्ट करता है और लाना को लेकर वहाँ से निकल जाता है, लेकिन लाना का मैनेजर जॉल का पीछा कर रहा होता है। फिर जॉल किसी तरह उस मैनेजर से उसका पीछा छुड़वा देता है। फिर जॉल लाना से पूछता है कि वो मैनेजर तुम्हारे पीछे क्यों पड़ा था, जिस पर लाना कहती है कि मैंने उससे कुछ पैसे उधार लिए थे और मैं उसके लिए काम करती हूँ, लेकिन उस मैनेजर का तरीका अच्छा नहीं था, इसीलिए मैंने उसके साथ काम करना छोड़ दिया हूँ। फिर लाना जॉल से पूछती है कि क्या आज रात मैं तुम्हारे घर पर रुक सकती हूँ, जिस पर जॉल हाँ कर देता है। अगले दिन क्योंकि जॉल को स्कूल जाना था, इसीलिए लाना को उसके घर से जाने के लिए कह देती है, लेकिन लाना वहाँ से जाने के लिए मना कर देती है और वो जॉल से कहता है कि तुम स्कूल जाओ, मैं तुम्हारे घर का ख्याल रखूंगा। फिर जॉल स्कूल चला जाता है, लेकिन जैसे ही वो स्कूल से वापस आता है तो वो अपने घर से एक अपने दोस्त को जाते हुए देखता है। जॉल अपने दोस्त से पूछता है कि क्या तुमने लाना के साथ तो गपागप नहीं किया, जिस पर जॉल का दोस्त कहता है कि मैंने लाना के साथ नहीं बल्कि उसकी दोस्त के साथ किया हूँ। फिर जॉल घर के अंदर जाता है और लाना को कहता है कि ये कोई अनाथ आश्रम नहीं है, तुम जिसे भी चाहो यहाँ पर नहीं ला सकते हो। लाना जॉल को पैसे देने की भी कोशिश करता है, लेकिन जॉल उन दोनों को वहाँ से जाने के लिए कह देती है। फिर दोनों वहाँ से चली जाती है। बाहर निकलते ही वहाँ पर लाना का मैनेजर आ जाता है, इसीलिए दोनों भागकर वापस जॉल के घर के अंदर आ जाते हैं। फिर लाना का मैनेजर जॉल को कहता है कि तुम्हें हमारे बीच में नहीं आना चाहिए, ये कहकर मैनेजर वहाँ से चला जाता है। फिर लाना जॉल को बताता है कि मैं यहाँ पर कुछ ही दिन रहने वाली हूँ और तुम्हारे पेरेंट्स से आने से पहले मैं इस घर से चली जाऊँगी। फिर रात में जॉल अपने रूम में बैठा होता है, तभी लाना उसके पास आती है और जॉल को अपने साथ ड्राइव पर जाने के लिए कहती है। फिर वो दोनों ड्राइव पर जाते हैं। फिर ये लोग एक पार्क में घूमने के लिए जाते हैं। लाना जॉल को बताता है कि तुम काफी अमीर हो और मैं भी ऐसे बहुत से अमीर आदमी को जानता हूँ, इसलिए क्यों ना हम तुम्हारे घर पर एक अडल्ट क्लब का बिजनेस शुरू करें। जिस पर जॉल कहता है कि तुम ऐसा क्यों करती हो, जिस पर लाना बताते हैं कि मैं जब छोटी थी तब मेरे स्टेप फादर ने इस मौके का फायदा उठाया था, इसीलिए मैं परेशान होकर अपने घर से भाग गई और तब से यही काम कर रही हूँ। वहाँ पर जॉल लाना से बहुत ज्यादा सवाल कर रहा था, इसीलिए लाना वहाँ से चली जाती है। जॉल ने अपनी कार को एक हिल पर खड़ा किया था, इसीलिए वो कार नीचे की तरफ जाने लगता है। जॉल बहुत कोशिश करता है उस कार को रोकने की, लेकिन वो कार जाकर नदी में गिर जाता है। ये देखकर जॉल का फटकर हाथ में आ जाता है, क्योंकि जॉल के फादर की ये फेवरेट कार थी। अब उस कार को ठीक करवाने के लिए जॉल को बहुत सारा पैसों की जरूरत थी, लेकिन जॉल के पास तो एक फूटी कौड़ी भी नहीं था, इसीलिए वो लाना के पास जाता है और उसका बिजनेस पर्पोज एक्सेप्ट कर लेता है। अब वो दोनों इस काम में जुड़ जाते हैं और अपने अपने कॉन्टेक्ट्स को कॉल करके अपने घर में बुला लेते हैं। इसीलिए जॉल के घर में लड़कों और लड़कियों की लाइन लग जाती है। उसी रात जॉल के स्कूल की तरफ से एक आदमी जॉल का इंटरव्यू लेने के लिए आता है। वो आदमी जैसे ही घर के अंदर जाता है तो वो देखता है कि ये घर कम और नंगा नाच करने वाला क्लब ज्यादा लग रहा है। फिर जॉल उस आदमी को लेकर एक शांत कमरे में जाता है, लेकिन हर पाँच मिनट में वहाँ पर कोई अपना गेम बजाने के लिए आ जाता था। फिर वो आदमी इंटरव्यू लेना स्टार्ट करता है और जॉल से पूछता है कि तुम आगे जाकर क्या बनना चाहोगे, जिस पर जॉल कहता है कि मैं एक बिजनेसमैन बनना चाहता हूँ। फिर इंटरव्यू खत्म होने के बाद वो आदमी वहाँ से चला जाता है, लेकिन जाने से पहले वो थोड़ा उस घर में मौज मस्ती कर लेता है। फिर लाना जॉल के पास आता है और जॉल से कहता है कि तुमने बहुत सारे पैसे कमा लिया है और आगे जाकर तुम एक अच्छे बिजनेसमैन बन सकते हो। अब अब लाना और जॉल के बीच भी ठरकपन जाग जाता है और वो दोनों मजे करने के लिए एक ट्रेन में चढ़ जाता है और इंतजार करता है कि कब ये ट्रेन खाली होगी। जैसे ही वो ट्रेन खाली होता है, दोनों एक दूसरे का लेना शुरू कर देते हैं। अब जॉल ने बहुत सारा पैसे कमा लिया था, इसीलिए वो अपने डैड की कार को रिपेयर करके घर वापस लेकर आ जाता है। लेकिन जैसे ही जॉल अपने घर में घुस तो घर का उसका सारा सामान गायब हो गया था। ये देखकर जॉल बहुत ज्यादा घबरा जाता है। फिर वो लाना को फोन करता है, क्योंकि जॉल को लग रहा था कि ये काम लाना का है, लेकिन फ़ोन उठाता है लाना का मैनेजर और कहता है हाँ मैंने ही तुम्हारे घर का सामान उठवाया है। फिर जॉल मैनेजर से रिक्वेस्ट करता है कि उसके घर का सामान वापस कर दे, क्योंकि मेरे मॉम डैड आज घर वापस आने वाले हैं। अगर वो घर में ऐसा कुछ देख लेगा तो मुझे जान से मार देगा। इसके बाद मैनेजर जॉल के सारा घर का सामान लेकर जॉल के घर वापस आ जाते हैं। लेकिन लाना का मैनेजर जॉल से कहता है कि तुमने जो क्लब वाले बिज़नेस से जितना भी पैसा कमाया है, उसे मुझे देना पड़ेगा, तभी ये मैं सामान तुझे वापस दूँगा। अब जॉल के पास कोई ऑप्शन नहीं था, इसीलिए वो सारे पैसे मैनेजर को दे देता है। फिर जॉल अपने दोस्तों की मदद से सारे सामान को अपनी अपनी जगह पर वापस रख देते हैं। फिर कुछ देर बाद जॉल के पेरेंट्स अपने घर वापस आ जाते हैं। फिर जॉल की मोम अपने सारे घर के सामान को चेक करता है, लेकिन जो गिफ्ट लाना ने चोरी कर लिया था उस पर थोड़ा क्रैक आ गया था। इसकी वजह से जॉल की मोम जॉल को बहुत ज़्यादा डांटती है। फिर जॉल के फादर जॉल के पास आता है और कहता है कि तुम्हारे पास जो इंटरव्यू लेने के लिए आदमी आया था वो तुमसे बहुत खुश हुआ है। लास्ट सीन में हम देखते हैं जॉल और लाना एक साथ रेस्टोरेंट में बैठा होता है और वो लोग आगे लाइफ के बारे में डिसाइड कर रहा होता है और कुछ इसी तरह ये मूवी एंड हो जाती है। तो आपका वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। मिलते हैं किसी अगले वीडियो पर। Good bye.